Hello and welcome everyone, स्वागत है आपका मेरे official YouTube channel agriculture success point पर। और आज की क्वेश्चन सीरीज़ के अंदर अपने बात करेंगे पेडोलॉजी के टॉप टेन क्वेश्चंस की, ठीक है ना, जिसके अंदर अपने मिनरल्स के भी क्वेश्चंस रखे हुए हैं, Soil Temperature regimes और Soil Moisture regimes, इन सभी के क्वेश्चंस हैं वो आज के इस पीपीटी के अंदर रहेंगे। और क्वेश्चन सीरीज़ की जो क्लास है वो आज लास्ट रहेगी, इसके बाद में कल से आपकी थ्योरी क्लासेस जो है स्टार्ट हो जाएगी। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबा देना और वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना और कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना कि आपको ये आज की क्लास कैसी लगी। तो चलिए आज की क्लास को स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन ये रहा आपकी स्क्रीन पे, which of the following is a sedimentary rock. एक सेकेंड रुकिएगा। Which of the following is a sedimentary rock. इसने चार ऑप्शन दे रखे हैं, बोला है कि इनमें से सेडिमेंट्री रॉक कौन सी है। तो जो सेल है वो भी आपकी कौन सी है, सेडिमेंट्री रॉक है। कॉन्ग्लोमरेट है ये भी आपकी सेडिमेंट्री रॉक है। लाइमस्टोन भी आपकी सेडिमेंट्री रॉक है। तो राइट आंसर बेटा इसका क्या हो जाएगा आपका, जो डी ऑप्शन है वो राइट आंसर हो जाएगा, ऑल ऑफ द अबव. इसके अलावा एक और कौन सी होती है सेडिमेंट्री रॉक, तो वो होती है आपकी सैंडस्टोन, ठीक है। सैंडस्टोन जो है वो क्या होती है आपकी सेडिमेंट्री रॉक होती है। तो ये चारों याद रख लेना, शेल, कॉन्ग्लोमरेट, लाइमस्टोन और सैंडस्टोन, ये चारों ही क्या है, सेडिमेंट्री रॉक हैं। और इसने पूछा था कि सेडिमेंट्री रॉक कौन सी है, तीन ऑप्शन थे, तीनों सेडिमेंट्री रॉक के तो हैं। तो आपका डी ऑप्शन जो था वो राइट हो गया, all of the above. Second question है, which of the following is not a metamorphic rock. इस ध्यान से पढ़ना क्वेश्चन को कि इनमें से मेटामॉर्फिक रॉक जो है वो कौन सी नहीं है। Which of the following is not a metamorphic rock. तो आपका ए ऑप्शन है सेल, ये कौन सी आपकी सेडिमेंट्री रॉक है, ठीक है। स्लेट भी क्या आपकी मेटामॉर्फिक रॉक है, जो गनिश है वो भी आपकी मेटामॉर्फिक रॉक है और मार्बल भी है वो भी आपकी मेटामॉर्फिक रॉक है। स्लेट किससे बनती है आपकी सेल से ही बनती है। गनिश किससे बनती है, ग्रेनाइट से बनती है। और जो मार्बल है वो किन से बनती है, वो बनती है आपकी लाइमस्टोन से, ठीक है ना। तो सेल किससे बन, सेल जो है वो सेडिमेंट्री रॉक आ गई। स्लेट किससे बनती है, सेल से। गनिश किससे बनती है, ग्रेनाइट से। और मार्बल किससे बनती है आपकी लाइमस्टोन जो होते हैं उससे बनती है। तो इसके अंदर स्लेट, गनिश और मार्बल ये तीनों ही कौन सी है, मेटामॉर्फिक रॉक है। जो सेल है वो कौन सी है, सेडिमेंट्री रॉक है। तो राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा आपका, ए ऑप्शन हो जाएगा कि जो सेल है वो एक मेटामॉर्फिक रॉक नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं अपने थर्ड क्वेश्चन की, potassium is found in which mineral. इस क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ना बेटा, ये बोल रहा है कि कौन से मिनरल के अंदर पोटेशियम प्रेजेंट होता है, ठीक है ना। इस क्वेश्चन को अलग अलग टाइप से पूछा जा सकता है। जैसे आपको कोई इनमें से एक मिनरल को दे देंगे आपको और पूछेंगे इसका फॉर्मूला बताइए, तो आपको फॉर्मूला बताना पड़ सकता है। या इसकी लैंग्वेज को थोड़ा सा घुमा के रख देंगे कि ये वाला जो एलिमेंट है वो कौन से मिनरल के अंदर डोमिनेट होता है या किसके अंदर प्रेजेंट होता है या किसका मेन जो है मिनरल मिनरल का ये जो डोमिनेंट एलिमेंट है, ठीक है ना। तो इस क्वेश्चन को बहुत टाइप से भी घुमाकर पूछा जा सकता है, तो इसको अच्छे तरीके से आप समझिएगा क्वेश्चन को। ये पूछ रहा है कि पोटेशियम जो है वो कौन से मिनरल के अंदर प्रेजेंट होता है। तो जो आपका एल्बाइट होता है इसका फॉर्मूला क्या होता है, तो एल्बाइट का फॉर्मूला होता है sodium aluminium S I three O eight, ठीक है ना। ऐसे ही आपका जो एनोर्थाइट है इसका फॉर्मूला क्या होता है, एनोर्थाइट का होता है आपका calcium aluminium two S I two O eight. और जो और क्वार्ट्ज है, क्वार्ट्ज का क्या होता है एस आई ओ टू, ठीक है। और जो आपका ऑर्थोक्लेज है इसका फॉर्मूला क्या होता है, इसका होता है potassium aluminium S I three O eight, ठीक है। इन फॉर्मूलों को अच्छी तरीके से नोट कर लीजिए। एल्बाइट का क्या होता है sodium aluminium S I three O eight, anorthite का क्या होता है calcium aluminium S I two, calcium aluminium two S I two और ओ एट, ठीक है। जो क्वार्ट्ज होता है उसका क्या होता है एस आई ओ टू, और जो ऑर्थोक्लेज होता है उसका क्या होता है potassium aluminium S I three O eight, ठीक है। इन तो इनमें सब में देखिए कि पोटेशियम आपको किसके अंदर नजर आ रहा है, तो जो ऑर्थोक्लेज है उसके अंदर अपने को दिख रहा है कि ये पोटेशियम आया है, ठीक है। तो इसी के अंदर ये पोटेशियम प्रेजेंट होएगा, तो इसका जो राइट आंसर रहेगा वो डी ऑप्शन हो जाएगा कि जो ऑर्थोक्लेज है उसके अंदर पोटेशियम पाया जाता है। तो इस टाइप से आपको घुमा के भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है, ठीक है ना। पोटेशियम किसके अंदर होता है, सोडियम किसके अंदर होता है, कैल्शियम किसके अंदर होता है, और PrePg के अंदर ये क्वेश्चन आया हुआ भी है कम से कम दो बार, ठीक है ना। तो इस क्वेश्चन को आप अच्छे तरीके से कीजिएगा, ठीक है ना। क्वेश्चन को अच्छे तरीके से पहले पढ़ना है, फिर ऑप्शन को देख के उसका जो है आंसर टिक करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका fourth number question, five soil forming factor given by. जो सॉइल फॉर्मिंग फैक्टर है अपने, क्लाइमेट हो गया, बायोस्फीयर हो गया, टॉप जो आपका टोपोग्राफी हो गया, टाइम हो गया, पेरेंट मैटर हो गया, ठीक है ना। तो ये जो है वो किसने दिए थे पांचों, ठीक है ना। तो वो पूछा है, तो वीवी डोकुचेव थे जो, इन्होंने कितने दिए थे, इन्होंने दिए थे तीन फैक्टर दिए थे, ठीक है ना। जो जोफे जी है इन्होंने क्या किया था कि जो फैक्टर थे पांचों, इनको दो ग्रुप में बांटा था, एक्टिव और पैसिव के अंदर, ठीक है, एक्टिव और पैसिव के अंदर इन्होंने बांटा था। और जो जेनी है इन्होंने क्या दिए थे, फाइव जो है वो फैक्टर दिए थे। तो वीवी डोकुचेव ने कितने दिए थे, तीन दिए थे। जो जोफे था इसने क्या किया था, एक्टिव और पैसिव दो ग्रुप बनाए थे। और जो जेनी थे इन्होंने फाइव फैक्टर दिए थे 1942 के अंदर, ठीक है ना। 1942 के अंदर जेनी ने फाइव फैक्टर दिए थे सॉइल फॉर्मिंग प्रोसेस के, ठीक है ना। और इसको एक इक्वेशन के रूप में बना दिया था, ठीक है ना। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा आपका सी ऑप्शन हो जाएगा कि जो जेनी है इन्होंने क्या दिए है, फाइव सॉइल फॉर्मिंग फैक्टर जो है वो दिए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपका Six fifth number question, sand particle transported by wind is called. और ये क्वेश्चन आपकी हर किसी न किसी competition exam के अंदर देखने को मिलेगा और बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है पेडोलॉजी का। ये पूछ रहा है sand particle transported by wind, इसको क्या बोलेंगे, ठीक है ना। जो आपका सैंड पार्टिकल होता है वो हवा के द्वारा एक स्थान से दूसरे स्थान पे चला जाए उसको क्या बोलेंगे। इस क्वेश्चन को एक अलग तरीके से और बनाया जा सकता है कि सैंड पेरेंट मैटर जो है वो ट्रांसपोर्ट हो विंड के द्वारा, उसको क्या बोलेंगे, ठीक है ना। तो यहाँ पे जो मेन मतलब है वो ये है कि जो सैंड होता है उसका जो पेरेंट मैटर है वो एक स्थान से दूसरे स्थान पे चला गया, तो इसके लिए अपने जो टर्म यूज करते हैं वो क्या होते हैं। तो ए ऑप्शन दिया आपका कोलुवियम। तो बेटा कोलुवियम क्या होता है, जब ग्रेविटी के द्वारा हो, ठीक है, जब ग्रेविटी के द्वारा पेरेंट मैटर का ट्रांसफर होता है उसको बोलते हैं अपने कोलुवियम। एओलिन क्या होता है कि सैंड पार्टिकल का जो है वो विंड के द्वारा एक स्थान से दूसरे स्थान पे जाना, ठीक है। जो लॉसेज होता है वो क्या होता है आपका, वो होता है आपका कि जो क्ले पार्टिकल है उसका किसके द्वारा, विंड के द्वारा ट्रांसपोर्ट होना, ठीक है ना। और मोराइन क्या होता है, मोराइन होता है आपका जो ग्लेशियर ड्रिफ्ट होती है, ठीक है, ग्लेशियर जो ड्रिफ्ट होती है उसके द्वारा जो पेरेंट मैटर है वो एक स्थान से दूसरे स्थान पे जाए तो उसके लिए टर्म यूज करते हैं अपने मोराइन, ठीक है ना। एक होती है मेराइन, ठीक है, क्या होती है, मेराइन होती है। तो मेराइन क्या होती है, जब सी के द्वारा यानी समुद्र के द्वारा पेरेंट मैटर का क्या हो, ट्रांसपोर्ट हो, तो उसके लिए अपने टर्म यूज करते हैं मेराइन। मोराइन किसके लिए करते हैं, ग्लेशियर ड्रिफ्ट के लिए यूज करते हैं। जो लॉसेज होता है वो क्या होता है कि क्ले पार्टिकल का विंड के द्वारा ट्रांसपोर्ट होना। एओलिन क्या होता है कि सैंड पार्टिकल का विंड के द्वारा ट्रांसपोर्ट होना। कोलुवियम क्या होता है आपका ग्रेविटी के द्वारा जो सैंड जो पार्टिकल है, सॉरी जो ग्रेविटी के द्वारा पेरेंट मैटर का ट्रांसपोर्ट होता है उसको बोलते हैं अपने कोलुवियम। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो आपका हो जाएगा जो बी ऑप्शन है वो जो है वो राइट आंसर रहेगा। जो एओलिन है वो टर्म यूज की जाती है जब सैंड जो है पेरेंट मैटर उसका ट्रांसपोर्ट हो विंड विंड के द्वारा, ठीक है ना, तो उसके लिए अपने एओलिन टर्म यूज करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपका six number question, which diagnostic horizon developed by continuous manuring. ये क्वेश्चन आपका आ गया डायग्नोस्टिक होरिजोन से, Epipedon, ठीक है, और Endopedon से, ठीक है ना। Epipedon कितने होते हैं, नाइन होते हैं, और Endopedon कितने होते हैं, नाइनटीन होते हैं। तो इसके अंदर पूछा हुआ है कि जो कंटिन्यूअस मैन्यूरिंग होती है, ठीक है ना, तो उसके द्वारा जो होरिजोन डेवलप्ड होता है, मतलब कौन सा होरिजोन जो है वो डेवलप्ड होएगा, ठीक है। अब कई बार एग्जामिनर क्या करता है कि जो चार ऑप्शन दिए इनके अंदर एक आधा Epipedon और एक दो Endopedon डाल देगा, लेकिन यहाँ पे जो मैंने क्वेश्चन बनाया है इसके अंदर सारे के आपके Epipedon ही हैं, ठीक है, इसके अंदर आपसे पता लगाना है आपको कि प्लेजन किसको बोलते हैं, फोलिस्टिक किसको बोलते हैं, मेलेनिक किसको बोलते हैं और मोलिक किसको बोलते हैं। तो ये चीज़ें आपको पता होगी तो इस क्वेश्चन का आप राइट आंसर दे सकते हैं। तो प्लेजन आपका ए ऑप्शन है, वो क्या है कि प्लेजन क्या होता है कि जब लगातार अपने मैन्योरिंग करते रहते हैं तो इससे एक ओरिजोन बनता है जिसको बोलते हैं अपने प्लेजन। ऐसी एक टर्म आपको सॉरी एक डायग्नोस्टिक ओरिजन और आपको नाम याद आ रहा होगा एंथ्रोपिक, ठीक है, एंथ्रोपिक। अब एंथ्रोपिक में क्या होता है बेटा, जो एंथ्रोपिक हॉरिजॉन होता है इसको अपने क्या बोलते हैं कि जब लगातार अपने कल्टीवेशन करते रहेंगे उससे जो हॉरिजॉन डेवलप्ड होएगा उसको बोलेंगे अपने एंथ्रोपिक। तो प्लेजन क्या होता है, कंटिन्यूअस मैन्योरिंग को बोलेंगे, और एंथ्रोपिक इसके लिए टर्म यूज करेंगे जब अपने लगातार जो है कल्टीवेशन करते रहेंगे तो उससे जो डायग्नोस्टिक हॉरिजॉन बनता है उसको बोलते हैं अपने एंथ्रोपिक। फोलिस्टिक, मेलेनिक और मोलिक ये तीनों जो है इनके अंदर आपको क्या याद रखना होता है, एक तो बेस परसेंट, ठीक है ना, जैसे मोलिक के अंदर बेस परसेंट होता है, फोलिस्टिक और मेलेनिक के अंदर ज़्यादातर आपको ऑर्गेनिक मैटर कंटेंट जो है वो याद रखने को होगा। आपसे पूछ सकता है चार परसेंट ऑर्गेनिक मैटर किस में होता है, आठ से सोलह किसके अंदर होता है, चार से ज़्यादा किसके अंदर होता है। तो ये मैंने आपको डायग्नोस्टिक हॉरिजॉन की क्लास के अंदर अच्छे तरीके से कराया हुआ है, तो उस क्लास का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो वहाँ से वो आप क्लास देखिएगा और देखिएगा कि किस टाइप से क्वेश्चन जो है, वहाँ पे भी मैंने आपको ये क्वेश्चन कराए हुए हैं कि किस टाइप से क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपका seven number question, Soil temperature is less than zero degree Celsius is called. जब टेम्परेचर जीरो डिग्री सेल्सियस से भी नीचे चला जाए तो उसको अपने क्या बोलेंगे? तो देखिए फर्स्ट ऑप्शन आपका ड्यूरिनोड। ड्यूरिनोड क्या होता है कि किसी भी चीज़ का एग्रीगेट होता है उसके अंदर यदि सिलिका के द्वारा लूज बॉन्ड बन जाए तो उसके लिए अपने टर्म यूज करते हैं ड्यूरिनोड, ठीक है ना, weakly aggregated by silica. Permafrost क्या होता है? परमाफ्रोस्ट होता है बेटा जब जो टेम्परेचर है वो डिग्री जीरो डिग्री सेल्सियस से क्या हो जाए, नीचे चला जाए, ठीक है ना, टेम्परेचर क्या हो जीरो डिग्री सेल्सियस से नीचे चला जाए। प्लिंथाइट क्या होता है? प्लिंथाइट होता है कि ऐसी ऐसा होरिजोन या ऐसी सोइल प्रोफाइल जिसके अंदर ह्यूमस की मात्रा क्या हो, कम हो, और जो सेस्क्वी ऑक्साइड होते हैं उनकी मात्रा क्या हो, ज़्यादा हो, तो उसको बोलते हैं अपने प्लिंथाइट, ठीक है। ऐसा होरिजोन जिसके अंदर ह्यूमस की मात्रा क्या होती है, कम होती है, ठीक है, और जो आपका ये होता है सेस्क्वी ऑक्साइड तो उनकी मात्रा क्या हो, ज़्यादा हो, तो उसके लिए अपने टर्म यूज करते हैं प्लिंथाइट। बायोलॉजिकल जीरो क्या होता है? बायोलॉजिकल जीरो होता है जब टेम्परेचर फाइव डिग्री सेल्सियस से कम चला जाए, ठीक है ना, फाइव डिग्री सेल्सियस से भी जो है कम चला जाए, लेस देन फाइव डिग्री सेल्सियस हो, तो उसके लिए बायोलॉजिकल जीरो टर्म यूज की जाती है। और जहाँ पर ह्यूमस की मात्रा कम और सेस्क्वी ऑक्साइड की मात्रा ज़्यादा होती है उसके लिए टर्म यूज की जाती है प्लिंथाइट। परमाफ्रोस्ट है वो जब लेस देन जीरो डिग्री सेल्सियस हो टेम्परेचर तो उसके लिए यूज करते हैं। ड्यूरिनोड करते हैं वीकली एग्रीगेटेड बाय सिलिका, ठीक है ना, ये इसकी डेफिनेशन होती है। तो इसका जो राइट आंसर रहेगा वो आपका रहेगा सी ऑप्शन, ठीक है। प्लिंथाइट है वो होता है जीरो डिग्री सेल्सियस से कम जब तापमान चला जाए तो उसको बोलेंगे अपने प्लिंथाइट, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका eight number question, when mean annual soil temperature is less than zero degree Celsius. अब ये क्वेश्चन आपका कहाँ से आया है, Soil Temperature regime से आया है, ठीक है ना। जो Soil Temperature regimes मैंने कराई थी आपको सेवन, उसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। यदि आपने वो क्लास नहीं ली है तो उस क्लास को ज़रूर देखिएगा एक बार, ताकि आपको ये सारा कंसेप्ट कवर हो जाए कि जब जीरो डिग्री सेल्सियस से कम होता है तो उसको क्या बोलते हैं, जीरो से एट वाले को क्या बोलते हैं, जब फाइव डिग्री सेल्सियस से ज़्यादा हो क्या जो आपका मीन समर टेम्परेचर और मीन विंटर टेम्परेचर, तो उसके लिए क्या क्या टर्म यूज होती हैं, तो ये सारा आपको पता लग जाएगा उस क्लास के अंदर। तो वो भी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में मैं दे दूंगा। तो जो पार्जेलिक होता है वो क्या होता है कि जब तापमान क्या हो आपका सॉइल टेम्परेचर जो है वो जीरो डिग्री सेल्सियस से कम चला जाए, मतलब जो मीन एनुअल सॉइल टेम्परेचर है वो जीरो डिग्री सेल्सियस से कम हो तो उसके लिए अपने टर्म यूज करते हैं पार्जेलिक। तो इसका राइट आंसर रहेगा आपका ए ऑप्शन पार्जेलिक। बाकी मैं आपको करा देता हूँ, जैसे क्राइक क्या होता है, क्राइक होता है बेटा जब आपका टेम्परेचर क्या हो सॉइल मीन सॉरी जो मीन एनुअल सॉइल टेम्परेचर है वो जीरो डिग्री सेल्सियस से तो क्या हो कम और एट डिग्री सेल्सियस से ज़्यादा हो, सॉरी ज़्यादा भी ना हो तो उसको बोलते हैं अपने क्राइक। शायद मेरे को कन्फ्यूजन होगी क्या, नहीं सही है, ठीक है ना। तो क्राइक के अंदर अपने ये बोल देंगे जीरो टू एट, मतलब जीरो डिग्री सेल्सियस से तो क्या हो गया ज़्यादा हो गया और एट डिग्री सेल्सियस से कम हो गया, तो वहाँ पर जो कंडीशन बनेगी वो बनेगी क्राइक। तो अपने ये भी लिख सकते हैं zero to eight degree Celsius जब टेम्परेचर होएगा तो वो कहलाएगी क्राइक, ठीक है ना। When mean annual soil temperature is more than zero degree Celsius and less than eight degree Celsius then it is called cryic, ठीक है ना। या ऐसे भी बोला जा सकता है जीरो टू एट डिग्री सेल्सियस होएगा तो उसके लिए क्राइक टर्म यूज करते हैं। अब फ्रिजिड है, फ्रिजिड में भी क्या होता है बेटा, टेम्परेचर तो ये रहेगा zero to eight degree Celsius, ठीक है ना। तो फिर आप बोलोगे कि सर इनमें डिफरेंस किस चीज़ का रहेगा, तो जो डिफरेंस रहेगा वो आपका रहेगा कि जो फ्रिजिड है उसके अंदर क्या होता है कि जो आपका मीन समर टेम्परेचर और मीन विंटर टेम्परेचर इनका जो डिफरेंस होता है ना वो जो है आपका फाइव डिग्री सेल्सियस से ज़्यादा हो जाएगा, ठीक है ना। तो फ्रिजिड में क्या याद रखना है कि टेम्परेचर तो zero to eight degree Celsius रहेगा, लेकिन मीन समर टेम्परेचर और मीन विंटर टेम्परेचर का जो डिफरेंस है वो फाइव डिग्री सेल्सियस से ज़्यादा हो जाएगा। मेसी के अंदर क्या होता है, मेसी के अंदर आपका जो तापमान है वो हो जाता है Eight to fifteen degree Celsius, ठीक है, eight to fifteen degree Celsius जब टेम्परेचर होएगा तो वो कंडीशन क्या कहलाएगी, मेसिक कहलाएगी। फ्रिजिड में जीरो टू एट होता है, लेकिन mean annual mean summer temperature और मीन विंटर टेम्परेचर का डिफरेंस फाइव डिग्री सेल्सियस से ज़्यादा होता है। क्राइक में zero to eight degree Celsius temperature रहता है और पारजेलिक में less than zero degree Celsius जो है वो टेम्परेचर रहता है, जीरो से कम, ठीक है ना। एक चीज़ मैंने आपको क्लास के अंदर कराई थी कि यदि आपके सामने टर्म आ जाए आइसोथर्मिक, ठीक है, आइसोफ्रिजिड, आइसोमेसिक, तो वहाँ पे आपको क्या याद रखना है कि जो ये मीन विंटर टेम्परेचर और मीन समर टेम्परेचर का जो डिफरेंस है वो क्या हो जाएगा, इसका अपोजिट हो जाएगा। जैसे आपको एग्जांपल से कराता हूँ, एक सेकंड रुकिए, इसको रफ कर लेते हैं अपने, ताकि आपकी इस क्वेश्चन सीरीज के अंदर आपका जो हर एक क्वेश्चन कवर हो जाए, कोई भी आपको डाउट नहीं रहना चाहिए। इसीलिए मैं आपको ये सारे क्वेश्चन करवा रहा हूँ। हालांकि आंसर तो आप ने देख लिया कि पारजेलिक है, लेकिन बाकी जो ऑप्शन है उनको भी तो करना ज़रूरी है। देखिए इसको अपने कैसे याद रखेंगे। जब आपके सामने दिखे आइसोटर्म, जैसे आइसोमेसिक दिया हुआ है, तो मेसिक के अंदर मैंने अभी आपको क्या बताया था कि eight to fifteen degree Celsius temperature होता है, ठीक है ना। और जो मीन विंटर टेम्परेचर और मीन समर टेम्परेचर का डिफरेंस है वो फाइव डिग्री सेल्सियस से ज़्यादा हो जाएगा। फ्रिजिड के बाद सभी में ये डिफरेंस जो है वो फाइव डिग्री सेल्सियस से ज़्यादा ही रहता है। लेकिन कहीं आपको टेम्परेचर जो टर्म यूज दिखी जाए आइसो वाली, जैसे आइसोमेसिक लिखा हो, तो जब ये टर्म यूज हो जाएगी ना बेटा, तब तो अपने को क्या याद रखना है कि टेम्परेचर तो यही रहेगा, आइसोमेसिक के अंदर टेम्परेचर तो यही रहेगा, बस ये जो डिफरेंस है ना ये इसका अपोजिट हो जाएगा। मतलब क्या हो जाएगा कि less than five degree Celsius mean winter temperature और मीन समर टेम्परेचर का डिफरेंस जो है वो फाइव डिग्री सेल्सियस से कम हो जाएगा। यदि आइसो टर्म जो है वो नहीं आगे लगा हुआ है, ठीक है ना, प्रीफिक्स बोलते हैं क्या उसको, वो नहीं लगा हुआ है, तो उसके लिए अपने फिर यही रखेंगे कि फाइव डिग्री सेल्सियस से ज़्यादा टेम्परेचर है, ठीक है ना। तो ये आपको याद रखना है कि आइसोमेसिक लिखा हुआ है तो जो आपका डिफरेंस होता है वो अपोजिट हो जाएगा, ठीक है ना। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपका nine number question, which soil moisture regimes present in dry condition, ठीक है ना। जो ड्राई कंडीशन होती है वहाँ पे आपकी कौन सी जो मॉइस्चर रिजीम्स प्रेजेंट होती है, तो देखिए जो जेरिक और एस्टिक है ना, ये कहाँ पे प्रेजेंट होती है, जहाँ पे क्या हो, लिमिटेड मॉइस्चर हो, ठीक है ना, जहाँ पर क्या हो, लिमिटेड मॉइस्चर कंटेंट होता है, वहाँ पे जेरिक और एस्टिक जो है वो मॉइस्चर रिजीम्स प्रेजेंट होती है। और ये किसके अंदर क्या याद रखना होता है अपने को कि इसके अंदर एक साल के अंदर नब्बे दिन से ज़्यादा जो है वो ड्राई कंडीशन रहती है, ठीक है ना। ये सब कुछ मैंने क्लास में कराया है, इसके लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। थोड़ा थोड़ा मैं आपको यहाँ पे बता रहा हूँ कि जेरिक और रस्टिक जो है वो लिमिटेड मॉइस्चर वाली कंडीशन में पाई जाएगी और एक साल के अंदर नब्बे दिन से ज़्यादा जहाँ पे ड्राई कंडीशन रहेगी। जो उडिक है उसके अंदर इसका अपोजिट हो जाता है, इसके अंदर क्या होती है, मॉइस्ट कंडीशन रहती है, बट ये जो नब्बे डिग्री से सॉरी नब्बे दिन से ज़्यादा का जो ड्राई कंडीशन मैंने आपको लिखाया है जेरिक और रस्टिक में, ये इसके अंदर अपोजिट हो जाता है कि इसके अंदर नब्बे दिन से कम जो है वो ड्राई कंडीशन रहती है, इसके अंदर आपकी उडिक के अंदर। जो एरिडिक है वो कहाँ पे प्रेजेंट होती है, जहाँ पे ड्राई एरिया हो, ठीक है, ड्राई लैंड के अंदर जो है एरिडिक कंडीशन जो है प्रेजेंट होती है। तो इसका जो राइट आंसर रहेगा वो आपका जो है डी ऑप्शन रहेगा। जो एरिड कंडीशन है वहाँ पे कौन सी होती है आपकी, एरिडिक होती है, ठीक है ना, कौन सी होती है आपकी, एरिडिक होती है। एक सेकेंड रुकिएगा, ठीक है, कौन सी आती है आपकी, कौन सा क्वेश्चन आ गया, ये क्या हो गया इसके अंदर, एक मिनट रुकिएगा, अरे क्या हो गया, चल जा भाई मेरे, अच्छा ठीक है, इस पे ठीक हो गया। डी ऑप्शन जो है इसका राइट आंसर रहेगा, एरिडिक जो है वो ड्राई कंडीशन में प्रेजेंट होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपका टेन नंबर क्वेश्चन। अच्छा ये स्लाइड्स के लिए था, ऐसे ऐसे कर, ठीक है। Which soil moisture regimes present in saturated condition. अब जहाँ पे सैचुरेटेड सैचुरेटेड कंडीशन क्या होती है बेटा, जहाँ पर मैक्रो और माइक्रोपोर दोनों क्या हो, पानी से भरे हो, तो उसको बोलते हैं अपने सैचुरेटेड कंडीशन बोलते हैं, ठीक है ना। क्या हो, मैक्रो और माइक्रोपोर दोनों ही पानी से भरे हो, तो वो कंडीशन कहाँ पे प्रेजेंट होती है। उडिक का भी मैंने आपको बता दिया, एरिडिक का भी बता दिया, जेरिक का भी बता दिया। उडिक के अंदर मैंने क्या बताया कि इनमें जो है मोस्ट कंडीशन रहती है, ठीक है ना। एरिडिक के अंदर क्या, एरिडिक में ड्राई कंडीशन होएगी, जेरिक के अंदर क्या हो जाएगी आपकी जो लिमिटेड मॉइस्चर होएगा। जो एक्विक होता है उसके अंदर सबसे ज़्यादा मॉइस्चर होता है, ठीक है ना। तो इसके अंदर मैक्रो और माइक्रोपोर जो है वो पानी से भरे रहते हैं। तो इसका जो राइट आंसर रह जाएगा वो आपका डी ऑप्शन हो जाएगा कि जो एक्विक है उसके अंदर जो है सेचुरेटेड कंडीशन पाई जाती है, ठीक है ना। तो ये आपके क्वेश्चन थे टेन क्वेश्चन। और यदि आपको ये क्लास क्वेश्चन सीरीज की अच्छी लगी है तो आप कमेंट सेक्शन के अंदर ज़रूर बताना कि आपको ये क्लास जो है बेस्ट लगी, ठीक है ना। और जो कोई भी आपका क्वेश्चन से रिलेटेड डाउट हो, ठीक है, आपको कोई क्वेश्चन समझ नहीं है और आपको लगे कि इस क्वेश्चन का ये आंसर नहीं हो सकता है, तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। और कल से आपकी थ्योरी क्लासेज जो है स्टार्ट हो रही है, तो उन क्लासेज को भी ज़रूर ज्वाइन कीजिएगा। थैंक यू, जय हिंद, जय भारत।